And welcome back to our YouTube channel Quick Minds. Today we will discuss class 10 science chapter 6 life process part 2. पिछले पार्ट में हमने डिस्कस डिस्कस किया था ऑटोट्रॉपिक Nutrition एंड फोटोसिंथेसिस के बारे में। क्लियर है? आज हम डिस्कस करेंगे Heterotropic Nutrition. इसमें कौन से न्यूट्रिशन आते हैं? There is the range of strategies by which food is taken. Food को जब हम टेक करते हैं तो उसके लिए बहुत सारी स्ट्रेटजीज अपनाते हैं और कैसे यूज़ करते हैं ऑर्गेनिज्म, किस तरह से ऑर्गेनिज्म फूड को टेक इन कर रहे हैं और कैसे उनका यूज़ करें, कैसे ब्रोक डाउन ब्रेक डाउन हो रहा है, तो वो बहुत सारी स्ट्रेटेजीज अवेलेबल है हमारे पास। कुछ ऑर्गेनिज्म तो होते हैं, some organism break down the food material outside the body. कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो आप फूड को टेक करते हैं और उसका ब्रेक डाउन कहाँ करते हैं, बाहर, उनको ब्रेक डाउन करके आउटसाइड the body और बाद में उसको एब्जॉर्ब करते हैं। क्लियर है? और कुछ कैसे होते हैं, पहले फूड को टेक कर लेते हैं और बाद में उसका सारी प्रोसेस कहाँ पे होती है, इनसाइड the body. Clear है? तो उसके बेसिस पे हम पढ़ते हैं इसके नेक्स्ट सब पार्ट्स। फर्स्ट है हमारा होलोजोइक Nutrition. होलोजोइक Nutrition कौन सा होता है? Animal take in solid food. Animal कैसे फूड को लेता है, सॉलिड पार्ट को लेता है, टेक फूड करता है and then break down it. उसको फिर सॉलिड फॉर्म फूड को क्या कहता है, ब्रेक डाउन करता है इनसाइड the body. किसमें होता है ये? होलोजोइक Nutrition में। क्लियर है? एग्जाम्पल्स कौन से हो जाएंगे हमारे? अमीबा, एनिमल्स। एनिमल्स जैसे कि ह्यूमन बींग, तो उसमें कौन सा होता है हमारा होलोजोइक Nutrition होता है। जो एनिमल्स क्या करते हैं, सॉलिड फॉर्म में फूड लेते हैं और फिर इनसाइड the उसका क्या होता है, ब्रेक डाउन होता है इनसाइड our body. Clear है? नेक्स्ट पार्ट आता है हमारा सेकंड पार्ट, सेप्रोफाइटिक Nutrition. इसमें क्या करते हैं, ऑर्गेनिज्म फीड ऑन डेड, जो हमारी डेड बॉडीज होती हैं उनको अपना भोजन बनाते हैं, डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर को या डेड बॉडीज हैं। एग्जाम्पल है इसके fungi and other saprophytic organism. इसमें क्या होता है, जो फूड होता है वो पार्शियली आउटसाइड डाइजेस्ट होता है, सारा बाहर डाइजेस्ट नहीं होता, outside the body and then it is absorb. Clear? तो इसमें क्या होता है, इसमें सारा फूड क्या होता है, इन, इनसाइड एब्जॉर्ब भी होता है, डाइजेस्ट भी होता है, लेकिन इसमें पार्शियली आउटसाइड डाइजेस्ट हो जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट हमारा थर्ड आता है पैरासिटिक। पैरासिटिक Nutrition में होता है, पैरासाइट्स कौन से होते हैं, जो लिव इनसाइड the inside और आउटसाइड the other organism, जो और ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर या बाहर रहते हैं, हम उनको बोलते हैं, उन ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं पैरासाइट्स। और ड्राइव Nutrition फ्रॉम it, जो जो दूसरे ऑर्गेनिज्म है उनसे वो अपना न्यूट्रिशन ड्राइव करते हैं। क्लियर? एग्जाम्पल है जैसे लीच, तो इसके एग्जाम्पल और पार्ट्स हो गए होलोजोइक, सेप्रोफाइटिक और पैरासिटिक Nutrition. क्लियर है? नेक्स्ट हम पढ़ते हैं Nutrition in Amoeba. Amoeba में कैसा न्यूट्रिशन होता है हमारा? Holozoic. Amoeba feeds by holozoic mode of nutrition इसमें यूज होता है। ये क्या करता है? It engulf the food particle using pseudopodia. Clear? The process is called phagocytics. Phagocytosis बोलते हैं इसको। The engulf food get enclosed. क्या होता है वो फूड, क्या होता है जो उसको, जो जिस फूड को एनगल्फ करता है वो एनक्लोज हो जाता है और फूड वैक्यूल फॉर्म हो जाता है। और जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है वो क्या होता है, बाहर फेंक दिया जाता है, बाहर रह जाता है। देखते हैं हम, ये हमारा अमीबा है, देखते हैं इसका फर्स्ट स्टेप है, इसमें यहाँ पे फूड पार्टिकल है। क्लियर है? तो इसको ये एनगल्फ करेगा, एनगल्फ करेगा बाय यूजिंग द सूडोपोडिया। इसमें क्या होता है, ये अपनी सेल को एनलार्ज कर लेता है और इसको ये इसको इसकी हेल्प से क्या कर लेता है, फूड को इनटेक लेता है। फूड इसके पास पहुंच गया। क्लियर है? तो फिर क्या बना इसमें नेक्स्ट स्टेप में, फूड वैक्यूल इज फॉर्म्ड, अंदर ले लिया इसने, फूड वैक्यूल फॉर्म हो गया। क्लियर है? जो अनडाइजेस्टेड इसके पास ये देखो ये न्यूक्लियस है, इसमें क्या है, ये इसका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस, और ये दूसरा क्या आ गया, इसका फूड आ गया जो इसने एनगल्फ किया था, और जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो बाहर रह जाता है। क्लियर? तो इसके डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स हैं, कैसे लेता है ये अपना फूड, अमीबा में कैसे न्यूट्रिशन होता है। क्लियर है? Next is the nutrition in the human body. Human body <coughs> human body में न्यूट्रिशन कैसे होता है? The human digestive system comprises of alimentary canal and associated digestive glands. हम सब जानते हैं कि जो हमारी Human Digestive system है उसमें क्या क्या होता है, एलिमेंट्री कैनाल्स होती हैं और डाइजेस्टिव ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं। क्लियर है? There are five stages in human nutrition. Mainly हमारी फाइव स्टेजेस इंक्लूड होती हैं न्यूट्रिशन में। First is ingestion, next is digestion, उसके बाद आता हमारा एब्जॉर्प्शन, फिर आता हमारा assimilation and then is the ingestion. Clear है? अब हम इसकी वन बाय वन स्टेज देखते हैं। इंजेशन में क्या होता है हमारा, टेकिंग ऑफ फूड। जब हम फूड को लेते हैं बाय माउथ, हम अपना फूड को अंदर लेते हैं, टेकिंग ऑफ फूड। नेक्स्ट आता है हमारा डाइजेशन। डाइजेशन में क्या होता है, डाइजेशन का होता है हमारा स्टमक में होता है, breaking the food, large food into small parts. Small parts में ब्रेक हो जाता है, जो हमारे लार्ज पार्ट होते हैं फूड के, कॉम्प्लेक्स होता है। ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन क्या होता है, सेल में कैसे पहुंचाता है, सारी बॉडी में कैसे ब्लड और लिम्फ के साथ ट्रांसपोर्ट होता है सेल के अंदर, तो इसको हम बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। टेकिंग अब take the food in soluble products of the digestion. Digestion के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाता है हमारा फूड। क्लियर है? और वहाँ पे इसका क्या होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, villi like thread like structure होते हैं। क्लियर है? वहाँ पे नेक्स्ट आता है हमारा इंजेशन। इंजेशन में क्या होता है, removal of the undigested waste या फूड मटेरियल। जो डाइजेस्ट नहीं होता फूड, वो जो बच जाता है तो उसको हम कैसे रिमूव करते हैं बाय द इंजेशन प्रोसेस। तो ये हमारे इसके स्टेप्स हैं, हमारे न्यूट्रिशन कैसे होता है हमारे ह्यूमन बींग्स में। क्लियर है। आज हम डिस्कस करेंगे human digestive system. Human digestive system में कैसे वर्क होता है। फर्स्ट हम इसका एक बार डायग्राम देख लेते हैं। ये देखो, ये हमारे इसका डायग्राम Human Digestive system का, ह्यूमन बॉडी का। तो हम शुरू में यहाँ से अपने फूड को टेक करते हैं बाय द माउथ या बकल कैविटी, फिर उसके बाद ये ओसोफेगस से पास होता हुआ फिर यहाँ पे पहुँच जाता है हमारा लीवर में, स्टमक में सॉरी। और ये इधर ये इसका क्या है, लीवर है। This is our gall bladder, ये हमारी बाइल डक्ट ग्लैंड है, ठीक है। दिस इज अपेंडिक्स, ये क्या है हमारा अपेंडिक्स। कई बार हम देखते हैं अपेंडिक्स का पेन होता है तो ऑपरेशन से हम क्या करते हैं, इसको कट करवा देते हैं। क्लियर है। ये इधर है हमारा स्टमक, क्लियर। इसके यहाँ पे है पेनक्रियाज, जिसमें हमारे एंजाइम सिक्रूट सिक्रेट होता है इंसुलिन। क्लियर है। दिस इज हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन, यहाँ पे हमारे थ्रेड लाइक और स्ट्रक्चर होते हैं, विली बोलते हैं इनको। यहाँ पे हमारा एब्जॉर्प्शन होता है फूड का, डाइजेशन के बाद फूड यहाँ पे पहुँच जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, देन इन लार्ज इंटेस्टाइन, उसके बाद यहाँ एनस के थ्रू क्या होता है, इंजेशन होता है। तो ये हमारा स्टेप होते हैं। चलिए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्या होता है, माउथ। माउथ से हम अपने फूड को लेते हैं। It is the opening of the alimentary canal. ये एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग होती है माउथ में। Help in ingestion of the food, food को इंजेक्ट करने में हेल्प करता है। और बकल कैविटी यहाँ पे present behind the mouth and buccal cavity में हमारे क्या क्या प्रेजेंट होते हैं, टीथ और टंग। क्लियर है। टंग में क्या होती है, हमारे स्लेवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं। ये क्या करती हैं, स्लेव सलाइवा सीक्रेट करती हैं। स्लाइवरी ग्लैंड्स क्या करती हैं, अमाइलेज सीक्रेट करती हैं। और ये किस में हेल्प करता है, स्टार्च के डाइजेशन में इसका काम आता है, जो अमाइलेज सीक्रेट होता है हमारा स्लेवरी ग्लैंड्स में। क्लियर है। और बक्कल कैविटी में हमारा क्या प्रेजेंट होता है, टीथ। टीथ क्या कर, करते हैं हम अब जब जानते हैं कि काटने का काम करते हैं, चीविंग का काम करते हैं। जो chewing and grinding of the food होता है, स्मॉल पार्ट्स में हम ब्रेक करते हैं अपने फूड को, तो वो कौन, कौन करता है, हमारे टीथ। ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, हमारे बकल कैविटी में ये सभी। नेक्स्ट आता है हमारा टंग। टंग का क्या काम होता है, rolling and tasting of the food. हमारे, हमें फूड के टेस्ट का कहाँ से पता चलता है, टंग से। ये हमारे फूड को किसमें हेल्प कराता है, रोलिंग में और टेस्टिंग में हेल्प करता है। तो these are present in the buccal cavity. Clear है। फर्स्ट हो गया हमारा माउथ। माउथ में हमारी कौन कौन से होते हैं प्रेजेंट, ठीक है, ये हमने देखा। नेक्स्ट आता है हमारा ओएसोफेगस। ओएसोफेगस क्या होती है? हमारी जो बड़ी पाइप प्रेजेंट होती है, दिस इज ओएसोफेगस। क्लियर है? ओएसोफेगस क्या करती है हमारी? The swallowed food pass into oesophagus, mouth के थ्रू ये हमारी pipe, this is oesophagus. Clear है? ओएसोफेगस है ये। ये क्या करती है? इट इज मस्कुलर ट्यूब। ये हमारी मस्कुलर ट्यूब होती है about 25 centimetre long with a wall और ओपनिंग एट ईच एंड। दोनों तरफ इसमें क्या ओपनिंग और ओपनिंग और क्लोजिंग होती है। Takes food from mouth by the peristaltic movement function called contraction and expansion of alimentary canal. जैसे कि हम फूड को अंदर लेते हैं उस हिसाब से कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन होता है हमारी एलिमेंट्री कैनाल का। क्लियर है? ओएसोफेगस से फिर हमारा फूड पहुंचा कहाँ पे? स्टमक में। इस पाइप के थ्रू हमारा फूड कहाँ पे आया? स्टमक में आया। स्टमक में क्या होता है? इस the thick walled bag like structure होता है ये हमारा। It receive food from oesophagus. Oesophagus से फूड को रिसीव करता है from one end and open into small intestine. वो दूसरा इसका पार्ट है जो वो कहाँ पे, एक दूसरा एंड कहाँ पे ओपन होता है इसका? स्मॉल इंटेस्टाइन में। क्लियर है? तो इसमें दो part, it receive food from oesophagus at one end से ये कनेक्ट होता है ओएसोफेगस से जो स्टमक वाला पार्ट है, and open into small intestine. Small intestine में फिर इसकी ओपनिंग हो जाती है। Clear? At the other end. Clear है? यहाँ से ये इसमें स्टमक है, फिर यहाँ से इसकी कहाँ से ये कनेक्ट है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन से। क्लियर? नेक्स्ट आता है हमारा कौन कौन से जूसेस सिक्रेट होते हैं। नेक्स्ट गैस्ट्रिक जूस होता है हमारा। गैस्ट्रिक जूस में कौन कौन सा होता है? फर्स्ट इज पेप्सिन। पेप्सिन का, पेप्सिन हमारा ये सीक्रेट होता है। एंजाइम क्या काम करता है? Break down of the protein. Proteins के ब्रेक डाउन में हेल्प करता है पेप्सिन। नेक्स्ट होता है हमारा H C L gastric juice secrete होता है। ये क्या, क्या करता है? Makes the medium acidic. Next होता है म्यूकस। म्यूकस क्या करता है? Protect the inner lining of the stomach. जो हमारे स्टमक की इनर लाइनिंग होती है उसको प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है। फिर आती है हमारी small intestine. This is our small intestine. Clear है? This is our large intestine. ये बाहर वाली ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, क्या करती है? It is the longest part of the alimentary canal. ये एलिमेंट्री कैनाल का longest part about 20 feet long. It has three regions, duodenum, jejunum and ileum. इसके थ्री मेन पार्ट्स हैं। जो internal surface of the small intestine है वो क्या करता है हमारा? Is folded into finger like projection called villi. Villi की फॉर्म में ये क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है। इंटरनल सरफेस जो स्मॉल इंटेस्टाइन का ये फोल्ड होके फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बन जाते हैं, इनको हम बोलते हैं villi, thread like structure. Clear है?
इसमें इसके बाद और हमारा क्या प्रेजेंट होता है? लीवर। लीवर क्या करता है? सिक्रेट द बाइल्स, बाइल को सिक्रेट करता है। नेक्स्ट आता है पेनक्रियाज, ये हमारे पेनक्रियाज ग्लैंड है, सिक्रेट करती है हमारे पेनक्रिएटिक जूस को। क्लियर है? नेक्स्ट आती है हमारे इंटेस्टाइनल एंजाइम्स। इंटेस्टाइनल एंजाइम्स कौन कौन से होते हैं हमारे? कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन। इनका कैसे डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन होता है? कार्बोहाइड्रेट्स होता है वो किसमें ब्रेक हो जाते हैं? ग्लूकोज में। और जो फैट्स होते हैं वो हमारे ब्रेक डाउन किसमें होता है? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल्स में इनका ब्रेक डाउन होता है। और प्रोटीन्स किसमें चेंज हो जाते हैं हमारे ब्रेक डाउन होके? अमीनो एसिड्स में। इनका ब्रेकिंग डाउन होके किसमें चेंज होता है? ये हमारा अमीनो एसिड में। दीज आर हमारा इंटेस्टाइनल एंजाइम्स। कौन कौन से हो गए? Glucose, fatty acid, glycerol plus amino acid. Clear है? ये कार्बोहाइड्रेट्स और ये इसमें ब्रेक हो गए। नेक्स्ट आते हैं हमारे पेनक्रिएटिक जूस। पेनक्रिएटिक जूस कौन से होते हैं? ट्राइप्सिन, लेप्सिन। क्लियर है? ट्राइप्सिन में कौन सा होता है? प्रोटीन्स किसमें कन्वर्ट होते हैं हमारे? पेप्टोन्स में। और लेप्स, लिप्से से कौन सा कन्वर्ट होता है? इमल्सिफाइड फैट होते हैं हमारे, that is fatty acid and glycerol. ये हमारे दो कौन से होते हैं? पेनक्रिएटिक जूस, ये लिप्से को कन्वर्ट करते हैं हमारे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। क्लियर है? Next come to large intestine. Large intestine में क्या होता है हमारा? The region of the large intestine after the ileum is called large intestine. इसका रीजन होता है large intestine is about five metre, five feet long in humans. यहाँ पे क्या होता है? एब्जॉर्ब एक्सेस ऑफ वाटर, जो एक्सेस वाटर होता है उसकी यहाँ पे एब्जॉर्प्शन होता है। क्लियर है? इसके बाद आता है हमारा रेक्टम। रेक्टम क्या होता है? Temporary collection of the waste material. जो टेम्परेरी कलेक्शन कहाँ पे होता है हमारा? रेक्टम में होता है। It open outside the anus, anus की तरफ इसकी ओपनिंग होती है। Next is the anus. Anus में क्या होता है हमारा? Anus as internal and external sphincters help in the injection, ये इंजेक्शन में हेल्प करते हैं, इसके पास होते हैं। क्लियर? तो ये हमारा हो गया हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। क्लियर है? नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे रेस्पिरेशन के बारे में। कोई डाउट और क्यूरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching my video.